एक बार फिर से आप सबका स्वागत है सिंगा डर जोन के नए एपिसोड में दोस्तो हम कई बार मारुती सुजुकी की जो बोडी क्वाल्टी है कार क्वाल्टी जो सेफटी फिचर्स है इस्पेशली जो क्रेश टेस्ट रेटिंग है उसके लेकर हम कई बार बात कर चुके हैं पहले बिन की crash test rating काफी खराब रही है एक तरह से fail ही रही है test में तो उसके बाद काफी समय बाद कई महिनों बाद दुबारा से एक ऐसा update आया है एक बार दुबारा से मारती सुखी ने अपनी गाड़ी को ग्लोबल NCAP में crash testing के लिए भेजा है और एक बार फिर से काफी निराशा जनक result आया है कौन सी एक company बिल्कुल कौन सी car है उसके बारे में बिल्कुल बात करेंगे क्या result रहा है उस पर भी बात करेंगे तो overall important रहेगी वीडियो अगर आप भी planning कर रहे हो मारतिय सुझकी कोई गारी खरिदने करेंगे specially छोटी गारी तो ये वीडियो आपके लिए है पूरी वीडियो जरूर देखिएगा आपको याद होगा हमने इस चैनल पर कई वह डिसकस किया है कि मारतिय सुझकी ने कई बार अपनी जो गारियों को crash testing के लिए भेजा है तो उसमें अकसर जो उनकी special की चोटी गारी है अल्टो, K10, Swift ये सब इनको काफी low level का score मिला है 0, 1, 2 इस तरह का इनको score मिलता है global NCP crash test rating में तो उसके बाद मारतिय सुझकी ने कहा था मुझे यादा है lockdown से पहले उनकी जो उनके senior round एक interview में कहा था कि आज के बाद मारतिय सुझकी अपनी गारियों को global NCPIA में testing के लिए नहीं भेजेगा उनने ने कहा था कि हमारे जो array approval के लिए जित जो requirement है वो हम पूरी कर रहे है भारत में हमें इस से ज़ादा कोई requirement नहीं है तो उसके बाद हमें लगा था कि शयद अब कभी मारतिय अपनी गारी को नहीं भेजेगा लेकिन इनने अपनी है को और गारी small espresso को हाल में ही testing के लिए भेजा था और हम कह सकते हैं कि एक बार दुबारा से काफी निराशय हुई है जो इसका result निकल कराया है zero score मिला है adult safety में और हाँ कुछ score थोड़ा इनको improvement जरूर थी child safety में लेकिन overall driver safety की बात करें तो वहाँ पर zero score espresso को मिला है crash test rating global NCAPA हम सब जाते हैं कि सभी गारी या मरतियू की hard track platform पर बनी है लेकिन इस result में इस platform को काफी unstable बताया गया है driver passenger की जो chest protection है काफी poor level की यहाँ निकल कर आई है driver जो front passenger है जो या adult safety है विकुल zero score मिला है child safety में थोड़ा improvement जरूर देखी गई है मुझे मीथी के इतने मिहनोबाद मरतियू जुकी कोई गारी तो अब सिरी बात है कि मैंने पहले भी कहा है अब भी कहता हूँ कि एक बार दुबारा सोचने की जूर था अगर आप मुझे कोई छोटी गारी hatchback रिदने की सोच रहे हो तो एक बार safety features के बारे में जूर सोचिए क्योंकि उस गारी में सिरफ आप ही नहीं आपके family भी सफर करती है वहीं अगर हम बात करें भारत की अपनी companies मैं मरती सुजुको को Indian company नहीं मानता हूँ क्योंकि maximum share आज की रेट में सुजुकी के पास है मरती सिरफ नाम का एक नाम साथ में लगा हुआ यह सिरफ अप मरती सुजुकी ही इसको आप कह सकते है वहीं भारत की अपनी company Tata Motors, Mahindra & Mahindra 5-star rating इनकी गारियों को 5-star, 4-star rating इनकी गारियों को मिल रही है Tata की Nexon, Ultros इनको 5-star है जो छोटी टियागो है उसको भी 4-star rating है वहीं जो नई इनकी गारियों आ रही है Mahindra की लाइक, XCV300 इनको भी 5-star rating मिल रही है उसे काफी शर्म की बात है By Volume No.1 position यहाँ पर आती है मरती सुजुकी की तो बड़ इनकी quality देखिए बिल्कुल 0 score इनको मिल रहा है टेस्टिंग में तो बिल्कुल शर्म की बात है मैं इसमें ज़्यादा क्या कहूं मुझे कई वार शब्द नहीं मिलते है मैंने clear आपके सामने कर दिया है quality इनकी कैसी है वैसे जानते हैं मुझे बहुत comment आते है quality के बारे में लेकिन फिर भी इस result से इनकी कोई नियत नहीं है अच्छी बिल्ड क्वाल्टी अच्छी बिल्ड क्वाल्टी की गाड़ी बनाने के आज भी इनकी प्लानिंग नहीं है मुझे तो बिल्कुल सो समझ कर गाड़ी लीजिए दोस्तो अगर मुझे पूछते तो I prefer Tata and Mahindra तो यह था आज का अपडेट आज के लिए तना ही आप क्या क्या कहना है बिल्कुल कमेंट में जूर बताईएगा दने बाद वीडियो को अंतक देखने के लिए जाहिंद